नमस्कार, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज प्रस्तूत है उपन्यास समराथ मुन्शी प्रेमचंद का लिखा हुआ एक उपन्यास निर्मला यह उपन्यास 1927 में प्रकाशित हुआ था इसकी कहानी बेमेल विवाह के बाद उत्पन हुई परिस्थितियों के इर्दगिर्द घूमती है मुन्शी प्रेमचंद बेमेल विवाह के घोर विरोधी थे और उनका यह विरोध उनके साहित्य में प्रकट हुआ है इस कहानी में दहेज को लेकर ततकालीन समाज में कैसे इस्थित ही उसको भी बखुवी बताया है और बहुत से बेमेल विवाह इस दहेज प्रथा के कारण ही होते थे और आज भी होते हैं वाचन शुरू करने से पहले आप सभी से मेरा एक अनुरोध है क्रिपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को ज़रूर हिट कर दें ताकि इसके अगले भाग की नोटिफिकेशन आप सभी को समय पर मिल जाए तो आईए शुरू करते हैं बाबु उदैभानू लाल का मकान बाजार बना हुआ है बरामदे में सुनार के हथोड़े और कमरे में दर्जी की सुईया चल रही है सामने नीम के नीचे बढ़ए चारपाईया बना रहा है खपरेल में हलवाई के लिए भटी खो दी गई है महमानों के लिए अलग एक मकान ठीक किया गया है यह प्रबंध किया जा रहा है कि हर एक महमान के लिए एक-एक चारपाई, एक-एक कुर्सी और एक-एक मेज हो और तीन महमानों के लिए एक-एक कहार रखने की तजवीज हो रही है अभी बारात आने में महीने भर की देर है लेकिन तैयारियां अभी से हो रही है बारातियों का ऐसा सत्कार किया जाए कि किसी को जुबान खुलने का मौका न मिले वे लोग भी याद करें कि किसी के यहां बरात में गए थे पूरा मकान भरतनों से भरा हुआ है चाहे के सेट हैं नाश्ते की तश्तरियां थाल, लोटे, गलास जो लोग नित्यक हाट पर पड़े हुका पीते रहते थे बड़ी तकपरता से काम में लगे हुए हैं अपनी उप्योगिता सिध्ध करने का ऐसा अच्छा अफसर उन्हें फिर बहुत दिनों के बाद मिलेगा जहां एक आदमी को जाना होता है पांच दोड़ते हैं काम कम होता है, हुलर अधिक जरा-जरा सी बात पर घंटो तर्क वितर्क होता है और अंत में वकील सहब को आकर निर्नाय करना पड़ता है एक कहता है यह घी खराब है दूसरा कहता है इससे अच्छा बाजार में मिल जाए तो टांग की रहा से निकल जाँ तीसरा कहता है इसमें तो ही काती है चौथा कहता है तुम्हारी नाक ही सड़ गई है तुम क्या जानो घी किसे कहते हैं जब से यहां आए हो घी मिलने लगा है नहीं तो घी के दर्शन भी न होते थे इस पर तकरार बढ़ जाती है और वकील सहाब को जगडा चुकाना पड़ता है रात के नौ बज गए थे उदैभानूलाल अंदर बैठे हुए खर्च का तक्मीना लगा रहे थे वैप्रायहार रोज ही तक्मीना लगाते थे पर रोज ही उसमें कुछ न कुछ परिवर्तन और परिवर्धन करना पड़ता था सामने कल्यानी भौहें सिकोड़े खड़े थी बाबु साहब ने बड़ी देर के बाद सिर उठाया और बोले दस हजार से कम नहीं होता बलकि शयाद और बढ़ जाए कल्यानी, दस दिन में पांच से दस हजार हुए एक महिने में तो शयाद एक लाख की नौब अजाए उदय भानुलाल, क्या करूं जग हसाई भी तो अच्छी नहीं लगती कोई शिकायत हुई तो लोग कहेंगे नाम बड़े दर्शन छोटे फिर जब भय मुझसे दहेज एक पाई भी नहीं ले रहे तो मेरा भी करतव है कि महमानों के आदर सतकार में कोई बात उठा न रखूं कल्याणी जब से ब्रह्मा ने स्रिष्टी रची तब से आज तक कभी बरातियों को कोई प्रसन नहीं रख सका उन्हें दोश निकालने और निंदा करने का कोई न कोई अबसर मिल ही जाता है जिसे अपने घर की सूखी रोटियां भी मयसर नहीं वह भी बरात में जाकर ताना शाहा बन वेट था है तेल खुशबुदार नहीं साब उन टके का सेर जने कहां से बटोड लाए कहार नहीं सुनते लाल्टे ने धुआ देती है कुर्सियों में खटमल है चारपाईया धिली है जनवासे की जगह हवादार नहीं ऐसी ऐसी हजारों शिकायते होती रहती है उन्हें आप कहां तक रोखिएगा यदि यह मौका ना मिला तो और कोई अब निकाल लिये जाएंगे भै यह तेल तो रंडियों के लगाने लायक है हमें तो सादा तेल चाहिए जनाब ने यह साबुन नहीं भेजा है अपनी अमीरी की शान दिखाई है मानो हमने साबुन देखा ही नहीं यह कहार नहीं यम्दूत है जब देखिए सिर पर सवार लाल्टेने ऐसी भेजी हैं कि आखे चमकने लगती हैं अगर दस-पांच दिन इस रोशनी में बैठना पड़े तो आखे फूट जाएं जनबासा क्या है अभागे का भाग्य है जिस पर चारों तरफ से जोंके आते रहते हैं मैं तो फिर यही कहूंगी कि बरातियों के नकरों का विचार ही छोड़ दो उदै भानुलाल तो आखिर तुम मुझसे क्या करने को कहती हो कल्याणी कहतो रही हूं पक्का इरादा कर लो कि मैं पांच हजार से अधिक खर्च न करूंगा घर में तो टका है नहीं कर्ज का ही भरोसा ठहरा तो इतना कर्ज क्यों लें कि जिन्दगी में अदा न हो आखिर मेरे और भी वच्चे तो हैं उनके लिए भी तो कुछ चाहिए उदै भानुलाल तो आज मैं मरा जाता हूं कल्याणी जीने मरने का हाल कोई नहीं जानता उदै भानुलाल तो तुम बैठी यही मनाया करती हो कल्याणी इसमें बेगरने की तो कोई बात नहीं मरना एक दिन सभी को है कोई यहां अमर होकर थोड़े ही आया है आखे बंद कर लेने से तो होने वाली बात न टलेगी रोज आखों देखती हूं बाप का देहान्त हो जाता है उसके बच्चे गली-गली ठोकरे खाते फिरते हैं आदमी ऐसा काम ही क्यों करे उदै भानुलाल ने जलकर कहा तो अब समझ लूँ कि मेरे मरने के दिन निकट आ गए यही तुम्हारी भविष्चिवानी है सुहाग से इस्तनियों का जी उपते नहीं जुना था आज यह नई बात मालूम हुई रंडापे में भी कोई सुख होगा ही कल्यानी तुमसे दुनिया के कोई भी बात कही जाती है तो जहर उगलने लगते हो इसलिए ना कि जानते हो इसे कहीं ठिकाना नहीं है मेरी ही रोटियों पर पड़ी हुई है या और कुछ जहां कोई बात नहीं बस सिर हो गए मानो मैं घर की लॉंडी हूँ मेरा केवल रोटि और कपड़े का नाता है जितना ही मैं दबती हूँ तुम और भी दबाते हो मुफ्त खोर माल उणाएं कोई मुह न खोले शराब कबाब में रुपए लुटें कोई जुबान न हिलाए वे सारे काटे मेरे बच्चों के लिए ही तो बोई जा रहे हैं उदैभनुलाल तो क्या मैं तुम्हारा गुलाम हूँ कल्याणी तो क्या मैं तुम्हारी लॉंडी हूँ उदैभनुलाल ऐसे मर्द और होंगे जो औरतों के इशारों पर नाचते हैं कल्याणी, तो ऐसे इस्त्रियां भी और होंगी, जो मर्दों की जूतियां साहा करती हैं, उदय भनुलाग, मैं कमा कर लाता हूँ, जैसे चाहूँ, खर्च कर सकता हूँ, किसी को बोलने का अधिकार नहीं, कल्याणी, तो आप अपना घर संभलिये, ऐसे घर को मेरा दूर से ही सलाम है, जहां मेरी कोई पूछ नहीं, घर में जितना तुम्हारा अधिकार है, उतना ही मेरा भी, इस से जौ भर भी कम नहीं, अगर तुम अपने मन के राजा हो, तो मैं भी अपने मन की रानी हूँ, तुम भनुलाल, क्या तुम समझती हो, कि तुम ना समभलोगी, तो मेरा घर ही न समभलेगा, मैं अकेले ऐसे दस-दस घर समभल सकता हूँ, कल्याणी, कौन, अगर आज के महीनों दस दिन मिट्टी में न मिल जाएं, तो कहना, कोई कहती थी, या कहते कहते कल्याणी का चेहरा तम- ग्यान था, यही एक ऐसी विद्या है, जिसमें आदमी बुढ़ा होने पर भी कोरा रह जाता है, अगर वे अब भी नरम पड़ जाते, और कल्याणी का हाथ पकड़ कर बिठा लेते, तो शायद वहरुख जाती, लेकिन आपसे यह तो हो न सका, उल्टे चलते चलते एक और दिया, बोला, मैं के का घमंड होगा, कल्याणी ने द्वार पर रुख कर पती की ओर लाल-लाल नेत्रों से देखा और बिफर कर बोली, मैं के वाले मेरे तकदीर के साथ ही नहीं है, और ना मैं इतनी नीच हूं कि उनकी रोटियों पर जा पड़ूं, उदैभानू, तब कहा जा रही हो, कल्याणी, यह तुम पूछने वाले कौन होते हो, ईश्वर किस रिष्टी में असंखे प्राणियों के लिए जगह है, क्या मेरे लिए जगह नहीं है, यह कहकर कल्याणी कमरे से बाहर चली गई, आंगन में आकर उसने एक बार आकाश की ओर देखा, मानुत तार चार पाई उसी के कमरे में रहती थी, वै अपने कमरे में आई, देखा, चंदर भानु सोया है, सबसे छोटा सूर्य भानु चार पाई पर उठ बैठा है, माता को देखते ही बोला, तुम तहां दाइन थी, अम्मा, कल्याणी दूर से ही खड़े-खड़े बोली, कहीं तो न साथ फैला दिये, कल्याणी अब अपने को न रोग सकी, मात्र इसनेहे के सुधा प्रवाह से उसका संतप्त हृदय परिपलावित हो गया, हृदय के कोमल पौधे, जो क्रोध के ताप से मुर्जा गए थे, फिर हरे हो गए, आखे सजल हो गई, उसने बच्चे को गोध में उठा लिया और छाती से लगा कर बोली, तुमने पुकार क्यों न लिया बेटा, सूर्य, पुतालता तो था, तुम थुनती न थी, बताओ, आप तो तबी न दाओगी, कल्याणी, नहीं भाया, आब नहीं जाओंगी, यह कहकर कल्याणी सूर्य भानु को लेकर चारपाई प कर सो गया, कल्याणी के मन में संकल्प, विकल्प होने लगे, पती की बातें याद आती तो मन होता, घर को तिलांजली देकर चली जाओं, लेकिन बच्चों का मुह देखती तो वात्सल्य से चित गदगद हो जाता, बच्चों को किस पर छोड़ कर जाओं, मेरे इन लालों क कौन पालेगा, ये किसके होकर रहेंगे, कौन प्राताहकाल इन्हें दूध और हलवा खिलाएगा, कौन इनकी नीन्द सोएगा, इनकी नीन्द जागेगा, बेचारे कोड़ी के तीन हो जाएंगे, नहीं प्यारों मैं तुम्हें छोड़ कर नहीं जाओंगी, तुम्हारे ल जोड़ करने वाली बातें बड़ी मुश्किल से भूलती थी, उफ, यह मिजाज, मानो मैं ही इनकी इस्त्री हूँ, बात मुह से निकालने मुश्किल है, अब मैं इनका गुलाम हो कर रहूं, घर में अकेली यह रहें, और बाकी जितने अपने बेगाने हैं, सब निकाल दिय जाएं, जला करती हैं, मनाती हैं कि यह किसी तरह मरे, तो मैं अकेली आराम करूँ, जिल की बात मुह से निकल ही आती है, चाहे कोई कितना ही चिपाए, कई दिन से देख रहा हूं, ऐसी ही जली कटी सुनाया करती हैं, मैं के का गमंड होगा, लेकिन वहाँ कोई भी न पूछ अभी सब आवभगत करते हैं, जब जाकर सिर्पर पढ़ जाएंगी तो आटे दाल का भाव मालूम हो जाएगा, रोती हुई जाएंगी, वहरे घमंड, सोचती हैं मैं ही यह घ्रहस्ती चलाती हूँ, अभी चार दिन को कहीं चला जाऊं तो मालूम हो जाएगा, सारी शेखी कि किरी हो जाएगी, एक बार इसका घमंड तोड़ ही दूँ, जरा वैधवे का मजा भी चखा दूँ, नजाने इनकी हिम्मत कैसे पड़ती है, कि मुझे यूँ कोशने लगती हैं, मालूम होता है प्रेम इसे चू नहीं गया है, या समझती है, या घर से इतना चिम्टा हुआ है कि इसे चाहे जितना कोशन, टलने का नाम ललेगा, यही बात है, पर इहां संसार से चिमटने वाले जीव नहीं है, जहन्नुम में जाए यह घर जहां ऐसे प्राणियों से पाला पड़े, घर है या नरक, आदमी बाहर से ठका मादा आता है, तो उसे घर में आराम मिलता है यहां आराम के बदले कोशने सुनने पड़ते हैं, मेरी मृत्यों के लिए व्रत रखे जाते हैं, यह है पचीस वर्ष के दामपत्य जीवन का अंत, बस चल ही दूँ, जब देख लूँ, इनका सारा घमंड धूल में मिल गया और मिजास ठंडा हो गया, तो लोट आऊंगा, चार-पांच दिन काफी होंगे, लो तुम भी याद करोगी किसी से पाला पड़ा था, यही सोचते हुए बाबु सहाब उठे, रेश्मी चादर गले में डाली, कुछ रुपए लिए, अपना कार्ड निकाल कर दूसरे कुर्ते के जेब में रखा, छड़ी उठाई और चु जीवन रंग शाला का भे निर्दय सूत्रधार किसी अगम गुप्त इस्थान पर बैठा हुआ, अपनी जटिल क्रूर क्रिड़ा दिखा रहा है, यह कौन जानता था कि नकल असल होने जा रही है, अभिनाय सत्य का रूप ट्रहन करने वाला है, निशा ने इंदु को प्रया विजय गर्व से इठलाती हुई फिरती थी, बन में वन्य जन्तु शिकार की खोज में विचर रहे थे और नगरों में नगर पिशाच गलियों में मंडराते फिरते थे, बाबु उदय भानूलाल लपके हुए गंगा की ओर चले जा रहे थे, उन्होंने अपना कुर्ता घा विचत न हो सकती थी, दम के दम सारे शहर में खबर मशूर हो जाएगी, आट भजते भजते तो मेरे द्वार पर सारा शहर जमा हो जाएगा, तब देखूं देवी जी क्या करती हैं। तब बाबु सहब को आशंका हुई कि यह आदमी मेरा पीछा कर रहा है, ऐसा आभास हुआ कि इसकी नियत साफ नहीं है, उन्होंने तुरंत जेबी लाल्टेन निकाली और उसके प्रकाश में उस आदमी को देखा, एक बलिष्ट मनुष्य कंधे पर लाठी रखे चला आता बाबु सहब उसे देखते ही चौक पड़े। का अच्छा मौका है, ऐसा मौका शायद ही फिर कभी मिले। मैं तुरंत पीछे हो लिया और वार करने की घात में ही था कि बाबु सहब ने जेबी लाल्टेन जलाई, बदमाश जरा ठिटक कर बोला, क्यों बाबु पहचानते हो, मैं आ हूँ मताई। पाबु सहब ने डपट कर कहा, तुम मेरे पीछे पीछे क्यों आ रहे हो, मताई। क्यों किसी को रस्ता चलने की मनाही है, यह गली तुम्हारे बाब की है। पाबु सहब जवानी में कुष्टी लड़े थे, अब भी रिष्ट पुष्ट आदमी थे, दिल के भी कच्चे न थे, छड़ी सम्हाल कर बोले। अभी शायद मन नहीं भरा, अब की साथ साल को जाओगे। मतई, मैं साथ साल को जाओँगा या चौधह साल को, पर तुम्हें जिन्दा न छोड़ूँगा। अगर तुम मेरे पैरों पर गिरकर कसम खाओ, कि अब किसी को सजा न कराओँगा, तो छोड़ दूँँगा। बोलो, मंजूर है? उदैभानू, तेरी शामत तो नहीं आई? मतई, शामत मेरी नहीं आई, तुम्हारी आई है। बोलो, खाते हो कसम? एक, उदैभानू, तुम हटते हो कि मैं पुलिसमेन को बुलाऊँ? मतई, दो, उदैभानू, गरज कर, हज्जा बदमाश सामने से? मतई, तीन, मुसे तीन शब्द निकालते ही, बाबु सहाब के सिर पर लाठी का ऐसा तुला हाथ पढ़ा, कि वह अच चेत होकर जमीन पर गिर पड़े, मुसे केवल इतना ही निकला, हाई, मार डाला, मतई ने समी पाकर देखा, तो सिर फट गया था, और खोन की धार निकल रही थी, नाड़ी का कहीं पता न था, समझ गया कि काम तमाम हो गया, उसने कलाई से सोने की घड़ी खोल ली, कुर्ते इसे अंगूठी उतारी और अपनी रहा पर चला गया, मनों कुछ हुआ ही नहीं, हाँ, इतनी दया की, कि लाश रास्ते से घसीट कर किनारे डाल दी, हाई, विचारी क्या सोच कर चले थे, क्या हो गया, जीवन, इससे ज्यादा असार भी दुनिया में कोई वस्तु है, क्या उसे तूटते भी कुछ देर लगती है, जीवन में उतना सार ही नहीं, सांस का भरोसा ही क्या, और इसी नश्वरता पर हम अभिलाशाओं के कितने विशाल भवन बनाते हैं, नहीं जानते नीचे जाने वाली सांस उपर आएगी या नहीं, पर सोचते इतनी दूर की हैं, मान आपको उनके यह रचना कैसी लगी, क्रपया कॉमेंट करके बताएं, अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, तथा यह भी बताएं कि मुन्शी प्रेम चंद की अन्य कौनसी रचनाएं आप सुनना चाहते हैं, आप से जल्द ही मुलाकात होगी इसके अगले भाग के स तब तक के लिए धन्यवाद